दूधवाखारा थाना क्षेत्र के एक गांव में अश्लील फोटो वायरल करने की धमकी देकर शादीशुदा महिला से दुष्कर्म, महिला थाने में नामजद मुकदमा दर्ज। Churu के दूधवाखारा थाना क्षेत्र में अश्लील फोटो वायरल करने की धमकी देकर एक शादीशुदा महिला से दुष्कर्म करने का मामला सामने आया है। नामजद आरोपी शादीशुदा महिला से तब से दुष्कर्म करता आ रहा है जब वह ग्यारहवीं कक्षा में पढ़ती थी। शनिवार देर शाम विवाहिता ने Churu के महिला थाने में नामजद आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया। महिला थाना पुलिस ने रिपोर्ट के आधार पर आरोपी के खिलाफ पॉक्सो और आईपीसी की धाराओं में मुकदमा दर्ज किया है। पीड़िता का राजकीय भरतिया जिला अस्पताल में मेडिकल करवाया गया। महिला थाना अधिकारी इंद्रलाल महर्षि ने बताया कि दूधवाखारा थाना क्षेत्र के एक गांव की विवाहिता ने रिपोर्ट दी कि उसका पीहर हनुमानगढ़ जिले के एक गांव में है। जब वह एक सरकारी स्कूल में कक्षा ग्यारह में पढ़ती थी तो उसका रवि नाम के एक व्यक्ति से बातचीत होती थी। एक दिन जब वह घर में अकेली थी तो रवि किताब मांगने के बहाने उसके घर आया और उसे अकेला पाकर बहला फुसलाकर उसकी इच्छा के विरुद्ध उसके साथ दुष्कर्म किया और उसकी अश्लील फोटोएं बना ली। इसके बाद उसने अश्लील फोटो वायरल करने की धमकी देकर उसके साथ कई बार दुष्कर्म किया। साल दो हज़ार अठारह में उसकी शादी दूधवाखारा थाना क्षेत्र के एक गांव में हो गई। शादी के बाद उसकी रवि के साथ कोई बातचीत नहीं हुई, लेकिन अब एक साल पहले रवि का उसके पास फोन आया तो उसने पुरानी फोटो वायरल करने की धमकी दी। उसने कई बार आरोपी को फोटो डिलीट करने के लिए कहा, लेकिन वह नहीं माना। चौदह जुलाई दो हज़ार तेईस को उसने फिर फोन किया और उसे घर से बाहर बुलाया, जिस पर वह घर से बाहर चली गई, जहां उसे आरोपी मिला। उसने आरोपी को उसकी फोटो डिलीट करने के लिए कहा, लेकिन उसने उसके साथ चलने के लिए कहा। आरोपी उसे सड़क किनारे बने पानी के कुंड के पास ले गया, जहां तेईस वर्षीय विवाहिता के साथ दुष्कर्म किया। जब उसने फोटो डिलीट करने के लिए कहा तो मना कर दिया। आरोपी उसे रेलवे स्टेशन की तरफ चलने के लिए दबाव बनाने लगा। जब वह रात के समय पैदल ही रेलवे स्टेशन की तरफ जा रही थी तो उसे कुछ लोग दिख गए, जिन्हें देखकर उसने शोर मचाया। रिपोर्ट में बताया गया कि आरोपी रवि जब वह ग्यारहवीं कक्षा में पढ़ती थी तभी से उसके साथ दुष्कर्म करता आ रहा है।